भगत रामचंद्र जी पहाड़गंज दिल्ली वाले उन संत महापुरुषों में थे जिन्होंने भक्ति भरा जीवन जीकर भक्ति की प्रेरणा दी। आपने केवल खुद ही भक्ति नहीं की, बल्कि अपने कर्म से कई औरों को भी भक्त बनाया। आपके संपर्क में जो जो भी आया, उसे आपने एक पावन पवित्र गुरसिख बनने में अपना पूर्ण योगदान दिया। आपका श्वास श्वास मिशन को अर्पित था। आप स्वयं एक महान सेवादार, श्रद्धालु भक्त और सदगुरु पर अटूट विश्वास रखने वाले संत थे। आप केवल नाम से ही नहीं, कर्म से भी भगत थे। बचपन के संघर्षमय दिन। आपका जन्म सरगोथा जिला कैमलपुर में 10 जनवरी 1900 को हुआ। आपके पिता का नाम श्री गंगाराम और माता का नाम हुक्मा देवी था। आपके माता पिता धार्मिक प्रवृत्ति के थे। घर के सब सदस्य गुरुद्वारा जाते थे। उनके प्रभाव से बालक रामचंद्र भी गुरुद्वारा जाने लगे। वहाँ गुरबाणी सुन सुनकर इसमें रुचि बढ़ने लगी और आप स्वयं भी पाठ करने लगे। बचपन से ही आपका स्वास्थ्य अच्छा न था। आपको दमे की शिकायत रहती थी। इस कारण आप संसार की रंगीनियों में फंसने से पहले ही माया से विरक्त रहने लगे। दवा दारू बहुत किया गया, पर आप पूर्णतया स्वस्थ न हो पाए। जब आपकी आयु के अन्य बच्चे अपना समय खेल कूद मनोरंजक क्रियाओं में व्यतीत कर रहे होते तो आप घर में ही बैठे अपने भाग्य को कोस रहे होते। आखिर आपने अपने भाग्य को बनाने का निर्णय लिया और सोचा कि यदि दुनियावी कार्यों में भाग दौड़ के लिए शरीर इजाजत नहीं देता तो क्यों ना प्रभु भक्ति में लगाकर इस मनुष्य जीवन को सफल बनाया जाए।
शरीर को।
ऐसा सोचकर आपने अपना सारा समय प्रभु भक्ति में लगाने की ठानी। प्रभु मिलाप की तड़प। बचपन से ही आपने प्रभु प्राप्ति के लिए प्रयास करना आरंभ कर दिया। आप मंदिर और गुरुद्वारे जाने लगे। कभी मूर्तियों के आगे नतमस्तक होते और कभी पाठ पूजा में व्यस्त रहते। ज्यों-ज्यों गुरबाणी का पाठ करते, त्यों-त्यों आपके भीतर प्रभु दर्शन की प्यास बढ़ती जाती। गुरबाणी का पाठ करने से यह बात आपकी समझ में आ चुकी थी कि प्रभु का ज्ञान किसी संत महापुरुष के द्वारा ही हो सकता है। अब आपने साधु संतों के आश्रम व डेरों पर जाना शुरू कर दिया। हर एक महात्मा से प्रभु प्राप्ति की बात करते, परंतु सभी ने आपको किसी न किसी कर्म कांड का ही रास्ता दिखाया। आपने हर कठिन से कठिन कर्म भी किए, उल्टे सीधे आसन भी लगाए और कहीं आँख, कान, नाक बंद करके अंतर्मुखी होने का प्रयास भी करते रहे। आपने घर त्याग कर वनवासी जीवन को भी स्वीकार किया। कई कई दिन व्रत भी रखते रहे। इससे निर्बल शरीर और भी अधिक दुबला हो गया, परंतु प्रभु प्राप्ति न हुई। एकांत में ध्यान लगाकर बैठने से भी जब कुछ न बना तो आपने सारी उम्र ब्रह्मचारी रहकर जीवन बिताने की ठानी और अंतिम श्वास तक ब्रह्मचारी ही रहे। आप एक बार फिर किसी कार्य में अपने आप को व्यस्त करना चाहते थे। इस समय तक आपके बड़े भाई व भाभी शरीर त्याग चुके थे और उनके चार बेटों के पालन पोषण की ज़िम्मेदारी आपके कंधों पर आ पड़ी थी। इस कर्तव्य को निभाने हेतु आपने एक छोटी सी किराने की दुकान खोल ली, जिसमें धान, खान पानी और बच्चों के खाने व खेलने का सामान इत्यादि रखा, ताकि बच्चों का दुकान पर आना जाना बना रहे। आरंभ से ही आपको बच्चों से विशेष प्रेम और लगाव था। पूर्ण सदगुरु से भेंट। आप अब घर में रहकर वेद शास्त्रों का अध्ययन करने लगे। हथकार बल, दिलियार बल रहने लगा। आखिर आपकी जिज्ञासा तृप्त हुई। चालीस वर्ष की आयु में आप अपना गाँव छोड़कर पेशावर में आ गए और यहाँ पर दुकान खोल ली। यहीं पर आपकी भेंट डॉक्टर देशराज जी, जो बाद में संत निरंकारी मंडल के पहले उप प्रधान बने, से हुई, जो बाज़ार में एक डॉक्टर की दुकान पर काम करते थे। उन्हीं की प्रेरणा से आपकी भेंट पेशावर में ही बाबा बूटा सिंह जी से हुई। पूर्ण सदगुरु की शरण में आते ही ब्रह्म ज्ञान प्राप्त हो गया। ज्ञान प्राप्ति के पश्चात आप अपनी आत्मा के साथ साथ अपने शरीर के दुखों से भी निवृत्ति होने की प्रार्थना की। बाबा जी ने साध संगत के चरण धोकर पीने को कहा। आपने ऐसा ही किया और दमे जैसे भयानक रोग से मुक्ति पाई। बाबा बूटा सिंह जी तो पहले ही ऐसे खोजी महापुरुषों की तलाश में रहते थे। उन्होंने देखा कि यह महात्मा है तो विद्वान, पर इसकी विद्वता ही इसे इस निरंकार प्रभु के मिलाप का आनंद नहीं लेने दे रही। आप अब धर्म ग्रंथों से इस निरंकार को मिलाकर देखते तो बिल्कुल सही पाते, परंतु अन्य बातों में उलझ कर रह जाते। जब भी आप बाबा बूटा सिंह जी के पास जाते, कोई ना कोई ग्रंथ वह शास्त्र आपके हाथ में होता। बाबा जी आपको जब इन पावन वाणियों का सही अर्थ समझाते तो आप संतुष्ट हो जाते। समय व्यतीत होता गया। बाबा बूटा सिंह जी जान चुके थे कि आपका किताबी ज्ञान आपको इस निरंकार का आनंद लेने में रुकावट बना हुआ है, क्योंकि आप निरंकार में ध्यान लगाकर इसकी अनुभूति करने के बजाय तर्क वितर्क में फंसते जा रहे थे। कभी कोई ऐसी पुस्तक ले आते जिसमें लिखा होता, यह पदार्थ खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, इस समय जागना या सोना चाहिए, इस दिशा की ओर मुख करो तो यह होगा, आदि आदि। एक दिन आप एक किताब लेकर बाबा जी के पास पहुँचे। बाबा जी आपकी बात सुनते रहे और बाद में आपके हाथ से पुस्तक लेकर जला दी और कहने लगे, चले जाओ, मैंने आपसे कोई बात नहीं करनी। आप हर रोज अपना और मेरा समय नष्ट करते हो। जितना समय इधर लगाते हो उतना समय निरंकार की ओर लगाते तो आपको इन पुस्तकों को लेकर मेरे पास ना आना पड़ता। निरंकार में आनंद विभोर होना सीखो। बाबा जी के वचन सीधा हृदय में उतर गए। आपको एक झटका सा लगा और ये अपनी भूल का एहसास हुआ। आपने महसूस किया कि ब्रह्म ज्ञान के तुल्य तो दुनिया में कोई भी वस्तु नहीं है और यह भक्ति दिमाग या विद्वता का विषय नहीं है, बल्कि हृदय का और श्रद्धा विश्वास का विषय है। उस दिन के बाद आपने कोई भ्रम मन में नहीं आने दिया, तभी से यह अलौकिक आनंद प्राप्त होने लगा। अब तो आप पूरी लगन, श्रद्धा और विश्वास के साथ गुरु चरणों के साथ जुड़ गए। भारत में प्रचार व गुरमत की सिखलाई का पहला केंद्र। उन्नीस में बाबा बूटा सिंह जी ने इस नश्वर शरीर को त्याग दिया। मिशन की बागडोर बाबा अवतार सिंह जी के हाथों में आ गई। आप भी उन्हीं की रहनुमाई में दिन रात सेवा, सत्संग, सिमरन में मगन रहते। उन्नीस में देश में बहुत हलचल मची हुई थी। एक दिन आपके निवास स्थान पेशावर में पर सत्संग हो रहा था कि मुसलमान भाइयों ने आक्रमण कर दिया। उनको देखकर आप सभी सुमिरण में मगन हो गए। आक्रमणकारी घर के अंदर तक आए, परंतु घर में कोई मानव दिखाई न दिया और शोर डालते हुए वापस चले गए। जब शहर खाली हो गया तो आप भी संगतों के साथ पेशावर कैंप में आ गए। वहाँ भी आप प्रतिदिन संगत करते रहे। दूसरे लोगों को आश्चर्य होता था कि ये किस प्रकार के लोग हैं। दुनिया को तो जान के लाले पड़े हुए हैं, परंतु यह लोग बेखौफ होकर सत्संग करते हैं और एक दूसरे की सेवा में जुटे रहते हैं। यहाँ भी आपके प्यार, नम्रता और शांति के आगे कई अभिमानी लोगों के मस्तक झुक गए। कैंप में आपने कई जिज्ञासु रूहों को प्रभु ज्ञान देकर संतुष्टि का दान दिया। आपने कैंप में भी ऐसा वातावरण बना दिया कि लोग मौत के डर से घबराने के स्थान पर प्रभु पर विश्वास लाने लगे और यह कहते सुने गए कि जैसे बेड़ी के साथ लोहा तर जाता है, वैसे ही इन भक्तों के कारण प्रभु हम पापियों को भी बचा लेंगे। इसी समय के दौरान उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का बंटवारा हो गया। आप भी पेशावर से दिल्ली, मुल्तानी टांडा, पहाड़गंज में अपने भतीजों श्री जगत राम जी उड़ारू, कृष्णलाल जी और अविनाशी राम जी के साथ रहने लगे। इन दिनों सतगुरु बाबा अवतार सिंह जी ने भी, जिन्हें सभी प्यार से शहंशाह जी के नाम से पुकारते थे, रावलपिंडी से आकर पहाड़गंज गली नंबर दो में अपना निवास कर लिया था। यहीं सत्संग शुरू हो गया। पहले पूज्य गोपाल सिंह जी प्रेमी, जो आजकल संत निरंकारी मंडल के सेवा दल के मुख्य संचालक की ज़िम्मेदारी निभा रहे हैं, के घर संगत होती थी। हर रोज कमरे का सामान बाहर निकाला जाता, सत्संग के बाद फिर कमरे में सजाया जाता था। धीरे धीरे संगत बढ़ने लगी और रविवार की संगत ईदगाह क्वार्टर्स के आगे खुले स्थान पर होने लगी थी। अब बढ़ रही संगत के लिए एक खुले स्थान की आवश्यकता महसूस होने लगी। उधर देश के बंटवारे के पश्चात पाकिस्तान से आए हुए रिफ्यूजियों को पुनः बसाने का कार्य सरकार के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती था। सरकार चाहती थी कि रिफ्यूजी लोग शीघ्र से शीघ्र अपने पाँव पर खड़े हो जाएँ, इसीलिए सरकार की ओर से एक योजना बनाई गई कि व्यवसाय सिखलाई केंद्र के लिए ज़मीन सरकार देगी। शहंशाह जी का संकेत पाते ही एक प्लाट पहाड़गंज दिल्ली में सरकार से ले लिया गया, जिसमें संत निरंकारी स्कूल व वुड क्राफ्ट सिखलाई केंद्र खोला गया। इस प्लाट पर सेवा का कार्य आरंभ हो गया। शुरू में तो एक टेंट लगाकर क्लासें लगाई जाती थीं, उसी में सवेरे सत्संग होता और बाद में स्कूल व सिखलाई केंद्र चलते थे। धीरे धीरे एक हॉल बनाया गया, जिसमें सुबह सत्संग और उसके बाद वहाँ लकड़ी का पर्दा रखकर क्लासों की पढ़ाई होती। अब इस स्थान को सही ढंग से संभालने का प्रश्न आया। उन दिनों डॉक्टर देशराज जी पहाड़गंज में ही रहा करते थे। डॉक्टर साहब को इस निरंकारी स्कूल की प्रबंधकीय कमेटी का प्रधान और भगत रामचंद्र जी को सचिव बनाया गया। जब इस स्थान की देखरेख का सवाल उठा तो शहंशाह जी का ध्यान आपकी ओर गया। उस समय ना ही यहाँ बिजली, पानी और ना ही शौचालय आदि का प्रबंध था। एक छोटा सा टीन की चादरों की छत वाला कमरा था। शहंशाह जी का आदेश पाते ही आप मुल्तानी डांडे वाले घर से यहाँ आकर बस गए और उसी दिन से शुरू हो गई आपके तप त्याग की कहानी। तप त्याग की लंबी दास्तां। उस समय पहाड़गंज इतना विकसित नहीं था। जो जमीन स्कूल के लिए दी गई थी वह कच्ची जमीन थी, परंतु सदगुरु के इशारे का आपने सहर्ष स्वागत किया और सेवा हेतु स्कूल में रहने लग पड़े। सुबह चार बजे उठकर इस प्लाट की सफाई करना, पानी लाकर छिड़काव करना, दरियां बिछाना, स्टेज लगाना, पानी की व्यवस्था करना आदि सब सेवाएं आप खुशी खुशी संभालते। सत्संग के भोग पड़ने के पश्चात फिर सामान संभाला जाता और स्कूल की कक्षाओं की व्यवस्था की जाती। इस सेवा में धीरे धीरे नौजवान सेवादार आपके साथ जुड़ने लगे। उन दिनों अभी सेवा दल का निर्माण नहीं हुआ था, परंतु नौजवानों को सेवा के मैदान में उतारने की आपके पास युक्ति थी। आपके प्रेम में बंधे नौजवान सुबह चार बजे ही भवन पर पहुंच जाते। धीरे धीरे इस भवन में एक नल और एक शौचालय बन गया। कच्ची जमीन में ही एक किनारे पर एक गड्ढा खोदा गया, जिसमें नल पर कपड़े, बर्तन आदि धोने का पानी इकट्ठा हो जाता। इसी पानी को लेकर सुबह भवन में छिड़काव किया जाता। सप्ताह में एक दो बार गोबर का लेपन किया जाता। अब पहाड़गंज में सुबह शाम सत्संग होने लगा। आपने नौजवानों के लिए गर्मियों में सुबह चार बजे से पाँच बजे तक और सर्दियों में पाँच बजे से छः बजे तक सत्संग आरंभ किया। सुबह साढ़े तीन बजे से ये नौजवान पहले झाड़ू लगाते, शौचालय साफ करते, संगत की व्यवस्था करते और फिर संगत करते। दूसरी संगत सुबह सात बजे से आठ बजे तक सर्दियों में और छः बजे से सात बजे तक गर्मियों में शहंशाह जी की हजूरी में होती। इस तरह यह सिलसिला कई वर्षों तक चलता रहा। कुछ समय पश्चात निरंकारी कॉलोनी की स्थापना हो गई। शहंशाह जी का निवास स्थान व एक कमरे वाला संत निरंकारी मंडल का दफ्तर इस कॉलोनी में तब्दील हो चुका था। परंतु रविवार की मेन संगत और हर रोज सुबह की संगत में आशीर्वाद देने शहंशाह जी स्वयं कॉलोनी से पहाड़गंज जाया करते थे।
पहाड़गंज स्कूल में उस समय स्कूल खोलने, स्कूल का हिसाब किताब आदि की सेवाएँ कर रहे थे संत मंगल सैन जी, जो दातार की कृपा से अब संत निरंकारी मंडल में सेक्रेटरी के रूप में सेवारत हैं। जब इनकी शादी हुई तो भगत जी ने इस दंपत्ति को अपने ही पास भवन के एक टीन की छत वाले कमरे में रखा। दोनों को सेवा के मैदान में ऐसा उतारा और गुरमत की ऐसी बारीकियाँ समझाई कि वह सिखलाई उनको आज की बुलंदी तक ले आई है। इन्होंने सात वर्ष तक वहाँ रहकर दिन रात सेवा की और आपके निकट रहकर एक संत के निर्लेप जीवन को देखा। इनके अतिरिक्त जो अन्य नौजवान आपके नज़दीक आए, वे आज गुरसिखी जीवन के रोशन मीनार बने हुए हैं और प्रचार परोपकार के क्षेत्र में सक्रिय रूप से अपना योगदान डाल रहे हैं। इन्हीं में कुछ उल्लेखनीय नाम हैं। परम पूज्य नंदलाल जी टहलियानी, जो कनाडा में संत निरंकारी मंडल के सेक्रेटरी का कार्यभार संभाल रहे हैं। पूज्य भगत कोटूमल जी, जो संत निरंकारी मंडल दिल्ली में कोषाध्यक्ष की महत्वपूर्ण ज़िम्मेदारी के अतिरिक्त मिशन के कई अन्य कार्यों और जिम्मेदारियों को संभाल रहे हैं। राम बल्लभ राय जी, गोदार शाह जी, लालचंद जी, श्री गुलशन जी, माता माया देवी जी, श्री फकीर चंद जी, श्री जगन्नाथ जी तथा श्री सूरज मोहन जी एवं विश्वामित्र जी आदि हैं, जो प्रचार और प्रबंध कार्यों में अपना सक्रिय योगदान दे रहे हैं। सेवा की कुठाली। जैसे सोने को किसी गृहिणी का सुंदर आभूषण बनने से पहले कुठाली की अग्नि में से गुजरना पड़ता है, सुनार की चोट सहन करनी होती है, वैसे ही एक साधारण व्यक्ति को एक सच्चा गुरसिख बनने के लिए ब्रह्म ज्ञान के पश्चात सेवा की कुठाली में से गुजरना होता है। इस बात को आप भली भांति समझते थे। इन नौजवानों को आपने सेवा की कुठाली से निकाला और मन का अभिमान मिटाने की सिखलाई दी। जब भी कोई नया व्यक्ति ज्ञान लेता तो आप उसे पहले संगत, सुमिरन और सेवा में लगाते। जब उसे गुरमत की समझ आ जाती, तभी उसे संगत में गीत या विचार रखने का समय देते। आप सेवा के द्वारा हृदय को हर प्रकार से पावन और पवित्र बनाने का ढंग सिखाते। पूज्य समित्र सिंह सागर जी ने बताया कि जब उन्होंने ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति की तो आपने उन्हें सुबह चार बजे पहाड़गंज सत्संग भवन पर पहुँचने का आदेश दिया। सागर साहब ने विनती की कि उनके पास अलार्म वाली घड़ी भी नहीं है और सुबह सवेरे उठने की आदत भी नहीं है। तो आपने एकदम कहा, आप रात को सोने से पहले सुमिरन करके इस निरंकार के आगे अरदास कर देना कि संगत में जाना है, सुबह उठा देना तो निरंकार स्वयं भक्तों के कार्य करता है। सागर साहब ने ऐसा ही किया। सुबह ठीक चार बजे उनके कान में घंटियाँ बजने लगी, जैसे कोई उन्हें जगा रहा हो।
वह एकदम उठे और भवन की ओर चल दिए। सत्संग भवन पहुँचते ही जो सेवा उन्हें दी गई, वह उनके जीवन का एक सुंदर मोड़ प्रमाणित हुआ। वहाँ पहुँचते ही पहले आपने उनका आशीर्वादों से स्वागत किया, फिर आपने उनके हाथ में बाल्टी दी और कहा कि पानी भर के मेरे साथ ही आ जाओ। जब वह पानी की बाल्टी भर लाए तो आपने अपने हाथ में तीलों वाला झाड़ू पकड़ लिया और शौचालय की ओर चल दिए। उन दिनों फ्लश सिस्टम प्रचलित नहीं था। वहाँ सागर साहब पानी डालने लगे और आप झाड़ू से शौचालय साफ करने लग पड़े। उनको पहले तो बदबू आने लगी, परंतु आपके सेवा भाव ने उनके हृदय के भाव भी बदल डाले। दो दिन ऐसा होता रहा। तीसरे दिन पानी की बाल्टी आपने अपने हाथों में ले ली और झाड़ू उनके हाथ में थमा दिया। इस तरह शौचालय साफ करते करते मन की सफाई भी साथ साथ होने लगी। मन में यह बात बैठने लगी कि कोई भी सेवा बड़ी या छोटी नहीं होती। सेवा केवल सेवा होती है जो सेवक को आनंद प्रदान करती है। पहाड़गंज भवन का फर्श कच्चा था। आप महापुरुषों को गोबर का लेपन करने, दीवारें साफ करने, लंगर पकाने और बांटना आदि की सेवा देते रहे। सेवा के द्वारा आप सेवादारों को हर प्रकार के अभिमान से बचाना चाहते थे। एक बार आपने भगत कोटूमल जी को कहा, कल सुबह आपने मेरे साथ बारात में चलना है। कोटूमल जी अपने सबसे बढ़िया कपड़े पहनकर भवन पर पहुंच गए और बहुत प्रसन्न थे कि वह भगत जी के साथ शादी में जा रहे हैं। जब भवन में पहुँचे तो आपने उन्हें झाड़ू लेकर सफाई करके, पानी का छिड़काव करके दरियां आदि बिछाने को कह दिया। कोटूमल जी मन ही मन हैरान थे कि सुंदर पोशाक सेवा के लिए पहनी है या बारात के लिए, परंतु आपका आदेश पाकर वह सेवा में जुट गए। सेवा कर चुके तो आपने उन्हें अपने साथ शादी पर जाने को कहा, पर अपने कपड़ों पर मिट्टी के दाग देखकर कुछ परेशान होने लगे तो आपने कहा, आप मेरे साथ शादी में जा रहे हैं, आपको तो वहाँ कोई जानता नहीं, इसीलिए यदि कोई कुछ कहेगा तो मुझे शर्म आएगी, आप क्यों हैरान परेशान हो रहे हैं। इस तरह आप हर तरह हर सेवादार को अभिमान रहित बनाकर ऊंचा उठाना चाहते थे। भगत रामचंद्र जी सदा समझाते कि सेवा वह कुंजी है जिससे सब सुखों और रब्बी बख्शिशों के खजाने खुलते हैं। सेवा से ही तन मन धन स्वस्थ रह सकते हैं। आप स्वयं भी सेवा के द्वारा ही अपने निर्बल शरीर से सदा काम लेते रहे और दूसरे महापुरुषों को भी ऐसी ही शिक्षा देते थे। एक बार भाई साहब वेद प्रकाश जी बजाज, जो बाद में लाजपत नगर की संगत के मुखी की जिम्मेदारी भी निभाते रहे थे, बीमार पड़ गए। उनके माताजी आपके पास आशीर्वाद लेने आई और बताया कि कई महीनों से बुखार उतर नहीं रहा, डॉक्टरों की दवाइयाँ भी अब तो बेअसर हो चुकी हैं। आपने कहा, आप अपने बेटे को एक सप्ताह के लिए मेरे पास भवन पर छोड़ जाओ, मैं इसकी दवाई करूँगा और यह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपका हुक्म मानकर माताजी वेद प्रकाश जी को आपके पास भवन पर छोड़ गए।
एक सप्ताह के पश्चात जब वह आई तो आपने एक और सप्ताह के लिए उन्हें अपने पास छोड़ने के लिए कहा। दो सप्ताह के पश्चात तो वेद प्रकाश जी बिल्कुल तंदुरुस्त हो चुके थे। जब कुछ समय के पश्चात बिल्कुल स्वस्थ होकर वह घर वापस पहुँचे तो सभी ने उनसे पूछना, वेद जी, भगत जी ने आपको कौन सी दवाई दी है जिससे इतनी पुरानी बीमारी कुछ दिनों में ही ठीक हो गई है? वेद जी मुस्कुराकर कहने लगे, सेवा की। भगत जी के समक्ष रहने से उनकी पावन किरणें तन मन को स्वस्थ वातावरण देती और फिर सुबह चार बजे उठकर भवन में सफ़ाई करने और भाग भाग कर सेवा करने के कारण ही मेरी बीमारी को भी भागना पड़ा। सेवा मानसिक रोगों की दवाई है। आप सदा कहते कि अपने आप को सेवा, सत्संग एवं सुमिरन में इतना व्यस्त कर लो कि मन को किसी सांसारिक प्रवृत्ति में लिप्त होने के लिए समय ही ना मिले। सेवा की कुठाली में से गुजरने के पश्चात आप नौजवानों से सुबह की संगत में बारी बारी विचार सुनाते। जब संगत का भोग पड़ जाता, संगत के अन्य महापुरुष अपने अपने घरों को चले जाते तो आप सेवादारों को इकट्ठा बिठाकर पूछते कि जिस शब्द की विचार की गई है, उसमें क्या क्या कहा गया है। यदि किसी सेवादार को भावार्थ स्पष्ट समझ में न आते तो आप स्वयं विचार करके बताते कि इस शब्द का यह भाव व तात्पर्य था। आप गुरबाणी के मुश्किल से मुश्किल शब्द पढ़कर उनका अर्थ बताते। भाई गुरदास जी की वारा, सार कुतालवली, श्रीमद् भागवत गीता, रामचरितमानस, वेद आदि पढ़कर अर्थ समझाते। आपका ध्यान यही होता कि ये सेवादार अच्छे प्रचारक भी बने, जिस जिज्ञासु से वार्तालाप करें, उसकी मान्यता के अनुसार उस ग्रंथ से प्रमाण दे सकें। इस प्रकार आप अच्छे प्रचारक तैयार करने में पूरा योगदान देते, क्योंकि आप अक्सर कहते कि इस अज्ञानता के अंधेरे को दूर करने के लिए आपको समाज के हर मान्यता वाले मानव तक पहुंचना होगा। इसलिए जिस मानव से बातचीत हो, उसकी मान्यता को भी दृष्टिगोचर रखा जाए तो वह जल्दी ही आपकी बात मान सकता है। इसलिए आप हर क्षेत्र में सेवादारों को तैयार करते। आप सदा धन की सेवा की ओर भी ध्यान दिलाते। उन दिनों बहुत से महापुरुष पाकिस्तान में अपनी धन संपत्ति छोड़कर भारत आए थे। रोजी रोटी के साधन जुटाना भी मुश्किल था। आपने दुनियावी रूप में भी संतों को सुखी होने की युक्ति बताई। आप समझाते कि घर में यदि आटा लाते हो तो किलो आधा किलो गुरु के लंगर में डाल दो। इस तरह रसोई घर में से सामग्री भवन में लाकर आप सेवा में भाग ले सकते हैं। खाली हाथ कभी नमस्कार ना करो। यदि संत घर में आए तो उनके आगे कुछ न कुछ नमस्कार रूप में रखो। इस तरह धन में भी बढ़ोतरी होती रहेगी, घर में बरकत भी बनी रहेगी। गुरु के चरणों में भेंट रूप में रखी गई माया, बाकी माया जो हम अन्य कार्यों के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसे भी सुखदाई बनाती है। निष्काम सेवा पर बल।
आपने सदा निष्काम सेवा पर ज़ोर दिया। सेवा के बदले में कोई कामना या इच्छा रखने से सदा चेतन किया। आप स्वयं भी दिन रात सेवारत रहते। सात सदस्यों के निरंकारी मंडल में आप भंडार नायक की ज़िम्मेदारी बखूबी निभाते रहे। वार्षिक समागम के शुभ अवसर पर बाहर से आई संगत की सेवा के लिए आप 24 घंटे लंगर स्थान पर रहते और 24 घंटे लंगर आदरपूर्वक खिलाने के लिए तैयार रहते। आपने कामना की भक्ति से ऊपर उठकर निष्काम भक्ति की सिखलाई देनी थी, इसीलिए आप छोटी छोटी बात पर ध्यान देते। उदाहरण के लिए निम्न घटनाएँ पेश हैं। निरंकारी कॉलोनी की स्थापना हो चुकी थी, तब वार्षिक संत समागम कॉलोनी में ही होने प्रारंभ हो चुके थे। निरंकारी कोठी में जो अब सदगुरु बाबा जी का निवास स्थान है, उसके प्रांगण में ही एक और लंगर पकता था। भाई साहब भगत कोटूमल जी, विश्वामित्र जी और अनेकों सेवादार पहाड़गंज और अन्य कई कॉलोनियों से यहाँ लंगर की सेवा के लिए सुबह सुबह पहुँच जाते। एक बार की बात है कि भगत कोटूमल जी सुबह से ही लंगर में सेवा कर रहे थे। दोपहर के समय उन्हें भूख लगी और उन्होंने लंगर से दो चपाती उठाकर ऊपर नमक डालकर उसे गोल करके खाना शुरू कर दिया। अभी खाना आरंभ ही किया था कि आप वहाँ आ पहुँचे और भगत कोटूमल जी को बहुत डांट डपट दी। आपने समझाया कि बिना भोग लगवाए यदि सेवादार ही खाना आरंभ कर देंगे तो लंगर में बरकत नहीं पड़ेगी। भोग लगाने के पश्चात तो अक्सर आप स्वयं सेवादारों को लंगर पहले छका देते ताकि वे दौड़ दौड़ कर सेवा कर सके। आपकी शिक्षा सदा यही रही कि जो भोजन दूसरे हमें खिलाएँ, वही प्रसाद रूप में स्वीकार करना चाहिए। इस प्रसाद में संतुष्टि और तृप्ति होती है। एक बार बहन कांता जी, सुपत्नी भाई साहब मंगल सेन जी, जिनको शादी के पश्चात आपने अपनी बेटी की तरह अपने पास रखा, उन्होंने अपनी रो रही नन्ही बेटी को प्रसाद में आए फुलियाँ पतासों में से थोड़े से खाने को दे दिए। आपने देखा कि कांता जी ने बिना पूछे प्रसाद में से कुछ फुलियाँ निकालकर बेटी को दे दी हैं, तो एकदम गुस्से से बोले, माए अपने बच्चों को कभी विष नहीं देती, अमृत देती हैं। तुम बच्ची को जहर दे रही हो। यह वचन सुनते ही कांता जी कुछ उदास हो गए। आपने फिर प्यार से समझाया, यदि पूछ कर लेते तो या मुझसे मांगते तो अपने हाथों से जो मैं तुम्हें देता वह प्रसाद आपके और आपके बच्चों के लिए अमृत बन जाता, परंतु अपने आप लेना जायज़ नहीं। यह सत्य है कि यह वस्तु बच्चों से अधिक प्यारी नहीं, परंतु गुरु को भी मर्यादा पसंद है। इस प्रकार छोटी छोटी बात पर आप चेतन करते कि गुरु घर में कैसे विचरण करना है। आप समझाते कि कहीं महापुरुषों के घर भोजनादि करने जाते हो तो कभी स्वादिष्ट भोजन देखकर ज़्यादा नहीं खाना। जितना महापुरुष अपने हाथों से देते हैं, उसे ही प्रसाद रूप में स्वीकार करें। आपकी निष्काम भक्ति के कारण ही आपके वचन यह निरंकार प्रभु सत्य करता। खाद्य पदार्थ की तासीर भी संतों के वचन से बदल जाती है। पहाड़गंज में ही मखन शाह जी सेवादार महात्मा को गुर्दे का दर्द था। सुबह सुबह भवन पर सेवा और फिर सत्संग करने के पश्चात सभी सेवादारों को खाने के लिए लंगर बांटा गया। जब मखन शाह जी ने चपाती और सख्त उड़द की दाल लेने से कुछ हिचकिचाहट की और कहा कि उन्हें गुर्दे की पीड़ा है तो आपने वचन किया, आप इस लंगर को खा लो और बाद में पानी पी लेना। उन्होंने आपका वचन माना और निरंकार ने ऐसी कृपा की कि उस दिन के पश्चात दोबारा गुर्दे का दर्द कभी नहीं हुआ। इस प्रकार सहज में किए गए आपके वचन सदा सत्य होते। संतों का सत्कार। आपका सदा यही ध्यान होता कि अन्य संतों का मान सत्कार स्वयं भी किया जाए और दूसरे भक्तों से भी करवाया जाए। यदि कोई महापुरुष आपके आगे कोई भेंट या कोई खाद्य पदार्थ लेकर आता तो आप उसे कहते कि जाओ डॉक्टर देशराज जी के घर जाकर श्रद्धा से उनके आगे यह सब कुछ रखो और उनसे आशीर्वाद लो। कभी किसी को सरोवर पर रह रहे भाई साहब संतोष जी के पास, कभी बाबू महादेव सिंह जी के पास, कभी किसी महापुरुष के पास और कभी किसी अन्य के पास भेजकर खुश होते। आप सेवादारों और बच्चों को प्रबंध के मामलों से दूर रखते। यदि प्रबंधक महात्मा किसी प्रबंध व्यवस्था पर बातचीत कर रहे होते तो सेवादार महापुरुषों को उस बातचीत से निर्लेप रहकर सेवा में ही ध्यान लगाने की प्रेरणा देते। गुरु जैसा कोई साथी नहीं। आपके विचारों का सदैव विषय होता कि सदगुरु ही गुरुसिख के जीवन का आधार होता है। यह अंदर बाहर की जानता है, इसीलिए गुरु के सामने सदा सत्य बोलो और अपनी गलती को स्वीकार कर लो। यदि गलती हो भी गई है और गुरुसिख ने गलती मान ली है तो गुरु स्वयं उसको बचा लेते हैं। एक बार एक महापुरुष जो रेलवे में नौकरी करते थे, उनसे गलत कार्य हो गया। उसके लिए उन्हें जेल भी जाना पड़ सकता था और जुर्माना भी देना पड़ सकता था। उन पर मुकदमा चल पड़ा। जब वह भगत जी के पास आशीर्वाद लेने के लिए आए तो आपने उन्हें चेतावनी दी कि आप शहंशाह जी के पास जाओ और सब कुछ सही सही बता देना, कुछ भी छिपा कर नहीं रखना। उस महापुरुष ने ऐसा ही किया और शहंशाह जी से अपनी गलती की क्षमा मांगी। शहंशाह जी ने वचन किया, दातार रहमत करेगा, आप छूट जाओगे। यदि कोई आपको कहे कि कोई वकील कर लो तो आप कहना कि मैंने वकील कर लिया है, वह तारीख वाले दिन कचहरी में पहुँच जाएगा। उस महापुरुष ने गुरु के वचन पर विश्वास किया। उनके साथी उसे डराते रहे कि यदि कोई अच्छा वकील नहीं करोगे तो बाद में पश्चाताप करना पड़ सकता है।
परंतु वह गुरु के वचन पर अडिग रहा। जब फैसले का दिन आ गया तो भी सभी लोग उनसे वकील के बारे में पूछने लगे। उस महापुरुष ने कहा, मेरा वकील पहले ही वहाँ मौजूद है, परंतु आप लोगों को दिखाई नहीं देता। जब जज ने उन महापुरुष के पक्ष में फैसला सुनाया तो सभी हैरान हो गए। भाई साहब मंगल सेन जी उस समय पहाड़गंज भवन में रहते थे। उनके माता जी भी उनके साथ रहते थे। एक बार मंगल सेन जी देर रात तक घर वापस नहीं लौटे। पुत्र मोह माता जी को कमरे के अंदर टिकने नहीं दे रहा था। माता जी बाहर गली में जाकर खड़ी हो गई। आपने जब उनसे पूछा तो उन्होंने कहा, मंगल अभी तक वापस नहीं आया, बहुत चिंता हो रही है। आपने माता जी को ढांढस बधाते हुए कहा माता जी मंगल अब गुरु का बेटा है, उसका रखवाला गुरु है। आप पुत्र मोह से ऊपर उठो और जो संत महापुरुष आए हैं उनकी सेवा में लग जाओ। दातार गुरसिख का सदा सहायक होता है। ऐसे माता जी का ध्यान चिंता की ओर से मोड़कर सेवा की ओर लगा दिया और कुछ मिनटों के पश्चात मंगल सिंह जी भी पहुँच गए। आपका सदा ध्यान यही रहता कि जो भी ज्ञानवान हैं वह पूर्णतया तन मन धन से समर्पित होकर इस सच्चिदानंद के साथ जुड़कर आनंदित जीवन व्यतीत करें। आप स्वयं भी सुमिरन बहुत किया करते और अन्य महापुरुषों का ध्यान भी सेवा सत्संग के साथ साथ श्वास श्वास के सुमिरन की ओर दिलाते, ताकि ऐसा करके वे कर्ता भाव और अभिमान से बच जाएं। आप सदा कहते, यदि गुरु घर में रहना है तो मुर्दा बन जाओ। चार आदमी मुर्दों को तो अपने कंधों पर उठाते हैं, परंतु मुर्दा यदि बोल पड़े तो उसे वहीं फेंक कर भाग जाते हैं। इसी प्रकार यदि गुरसिख अपनी हस्ती मिटाकर गुरु दर पर रहता है, हिल हुज्जत नहीं करता, तब तो वह सभी सुखों का आनंद लेता है, वरना वह डगमगाता रहता है। विशालता की प्रेरणा। एक बार पटेल नगर के एक सिंधी महापुरुष के परिवार ने चाहा कि उनके घर संगत में आशीर्वाद देने के लिए भाई साहब संतोख सिंह जी आए। सिंधी बिरादरी उन्हें अपने बीच पाकर प्रसन्न हो जाएगी। उन्होंने भगत कोटूमल जी के द्वारा अपना ध्यान प्रकट किया कि वह इस प्रोग्राम की सूचना के इश्तिहार बांटना चाहते हैं। आपके पास जब भगत कोटूमल जी ने उनका यह ध्यान रखा तो आपने कहा, आज एक संत के आने पर इश्तिहार लगाएंगे तो क्या कल बाबू महादेव सिंह जी के अलावा कोई अन्य महापुरुष यहाँ संगत करने आता है तो भी वह ऐसा कर पाएंगे? संत महापुरुष तो सभी सम्मान के पात्र हैं, सभी पूजनीय हैं, सभी कल्याणकारी हैं, इसलिए वही कार्य करें जो सदा निभा पाएँ। सदगुरु ने हमें विशालता बख्शी है, हमने यह ध्यान नहीं करना कि फलां सिंधी संत हैं या कोई अन्य। यह महापुरुष तो विश्व संत हैं, ना कि किसी एक बिरादरी के। हमने संकीर्णता से ऊपर उठना है। इस प्रकार आप विशालता को क्रियात्मक रूप देने पर बल देते। गुरसिखों की बड़ाई व स्तुति। गुरसिख की बड़ाई व स्तुति उसकी पीठ के पीछे होनी चाहिए, ताकि वह कहीं सूक्ष्म अहंकार का शिकार न बन जाए।
आप ही अपने निकट रहने वाले संतों को सदा अहम रूपी दीर्घ रोग से बचाते रहते और उन्हें सेवा में तल्लीन रखते। एक बार पटेल नगर के संत भाई साहब दीनानाथ आपके पास बैठे थे। पास ही भगत कोटूमल जी बैठे सेवा कर रहे थे। दीनानाथ जी ने आपसे कहा, भगत जी, आपके पास रहकर तो गुरसिख चमक उठता है। देखिए कोटूमल जी कितने महान सेवादार हैं, हर समय सेवा में ही ध्यान रहता है। आपने उनकी बात को बीच में ही काटते हुए कहा, कहाँ का सेवादार, घर वाले निकाल देते हैं, यहाँ पड़ा रहेगा तो कुछ करेगा ही। दीनानाथ जी ने फिर कहा, भगत जी या तो बहुत परोपकारी हैं, लोगों के घर जा जाकर ब्रह्म ज्ञान लेने की प्रेरणा देते हैं। आपने एकदम कहा, घर में खाने को नहीं मिलता होगा, इसीलिए लोगों के घर चले जाते हैं। इसी तरह जब दीनानाथ जी ने कोटूमल जी के एक दो गुणों की चर्चा की तो आपने उसके विपरीत जवाब दिए। कुछ देर बाद भगत कोटूमल जी वहाँ से दूर चले गए तो आपने कहा, दीनानाथ जी, जितना कुछ आप कोटूमल के प्रति कह रहे हैं यह बहुत थोड़ा है। वह उससे कहीं अधिक परोपकारी, सेवादार और समर्पित संत हैं। पर मैं यह बात उसके सामने नहीं कहना चाहता था ताकि कहीं उसे सूक्ष्म अहंकार न आ जाए। मुझे तो इस संत पर गर्व है। मैं जानता हूँ कि यह खरा सोना है जो सेवा की कुठाली में से गुजर कर शुद्ध हो चुका है। इसकी धर्मपत्नी भी बहुत सेवादार है, पर यह बात मैं उसके मुंह पर नहीं कहना चाहता था। इस प्रकार आप कहते कि गुरुमुख की स्तुति उसके सामने करना उसकी परीक्षा लेने के समान है। निरंकारी कॉलोनी की स्थापना के पश्चात एक दिन शहंशाह जी ने मंगल सेन जी को आदेश दिया कि वह पहाड़गंज से अब कॉलोनी में निवास करने लगे। आपने अपने बच्चों की तरह मंगल सेन जी को भाव भरी विदाई दी और समझाया, अब आप गुरु के निकट रहने जा रहे हो। गुरु के निकट रहना अति मुश्किल होता है। गुरु के पास तो हर प्रकार के मानो पापी से पापी भी, दानी से दानी भी, नेकी वाले भी, बदी करने वाले भी पनाह लेने आते हैं। सदगुरु का रहमो करम तो सभी को बख्श देता है, परंतु कई बार पास खड़े गुरसिख यदि मन में किसी किस्म का विपरीत भाव ले बैठे या मन में नफरत की दुर्गंध भी ले तो उनका अपना ही नुकसान हो जाता है। इसलिए वहाँ जा रहे हो तो मेरी यह बात सदा याद रखना कि आप सब कुछ देखते हुए भी अंधे हैं, सब कुछ सुनकर भी बहरे और गूंगे हैं। यदि कान रस, जीहवा रस और आँख रस से ऊपर उठ गए तो समझो आप कामयाब हो गए। यदि कोई किसी के अवगुणों की चर्चा करने के चक्कर में पड़ गए तो उसे निंदा करने की आदत पड़ जाएगी। यह आदत गुरसिख को कांटे के समान सदा चुभन देती है। जैसे बेटी के ससुराल जाते समय माँ उसे शिक्षा देती है, वैसे ही आप सेवादारों को अपने बच्चों के समान समझाते और उन्हें जीवन की ऊंचाइयों को छूने का सही ढंग बताते रहते। भगत रामचंद्र जी के हृदय में पूर्ण रूप से मिशन बसा हुआ था।
आपकी प्रत्येक सोच, भाव, वचन और कर्म का केंद्र बिंदु मिशन ही होता। यदि आप किसी सेवादार पर गुस्सा करते, उसे डांट डपट देते तो केवल उसे सुधारने के लिए या उसे और भी अधिक सदगुरु की रहमत का पात्र बनाने के लिए आप हर महापुरुष को अपने साथ नहीं, बल्कि सदगुरु के साथ जोड़ते। यदि कोई महापुरुष आपसे कहता कि भगत जी, आपके आशीर्वाद से मेरा यह काम सही हो गया तो आप एकदम कहते, महापुरुषों, हमें यह सदैव याद रखना चाहिए कि आशीर्वादों के भंडार के मालिक स्वयं सदगुरु होते हैं। अन्य महापुरुष तो इसी भंडार से मुट्ठी भर कर हमारी झोली में डाल देते हैं। इसीलिए हमें धन्यवाद सदगुरु का ही करना चाहिए, जो सर्वज्ञ और सामर्थ्य है। सेवादारों से प्रेम। आपका सेवादारों से गहरा संबंध था। आप उनके सुख दुख को समझते और उनकी हर समस्या का समाधान स्वयं ही निकालते। उन दिनों ब्रह्मज्ञानी निरंकारी संतों की संख्या बहुत कम थी और अज्ञानता का फैलाव इतना अधिक कि एक विशेष वर्ग में साकार सदगुरु को मानना किसी घोर पाप से कम न समझा जाता। इसी कारण बहुत से महापुरुषों को ज्ञान लेने के पश्चात अपने ही परिवार से विरोध का सामना करना पड़ा और कई प्रकार के कष्ट सहने पड़े। परंतु आप सबको धैर्य देते और गुरु चरणों से जोड़े रखते। उन्हीं में से एक थे भाई साहब भगत कोटूमल जी। पूर्ण सदगुरु की शरण लेने के कारण इनके पिताजी ने इनको घर से निकाल दिया। जब यह बात आपको पता चली तो आप स्वयं उनको भवन पर ले आए और समझाया, अपने माँ बाप पर गुस्सा नहीं करना, उन्होंने जो कुछ भी किया है अज्ञानता बस किया है। जब उन पर भी ज्ञान की बख्शिश हो जाएगी तो उन्हें अपनी गलती का एहसास हो जाएगा। आप उन पर गुस्सा करने की बजाय दातार के चरणों में प्रार्थना करो कि हे दातार, उनकी आत्मा को भी अंधेरे से रोशनी में ले आए। इस प्रकार उन्हें गुरु मर्यादा भी सिखाई और अपने पास रखकर सेवा भी की। उनकी पूरी गृहस्थी की ज़िम्मेदारी आपने अपने कंधों पर ली। इसी प्रकार महात्मा विश्वामित्र जी के पिताजी भी साकार सदगुरु की शरण लेने के कारण उनसे नाराज़ रहने लगे थे। उन दिनों मिशन के गिनती के अनुयायी थे। एक ओर परिवार, दोस्त मित्र, सगे संबंधी, समाज और दूसरी ओर गुरु, दोनों में से एक को चुनना था। परंतु इन प्रारंभिक महापुरुषों की यही महानता रही कि इन्होंने गुरु को चुना और इस चुनाव के लिए हर प्रकार की मुश्किल को हँसते हँसते झेला। उन दिनों विश्वामित्र जी दिल्ली आज़ाद मार्केट से सुबह की संगत करने के लिए पहाड़गंज जाते थे। एक दिन सुबह की संगत करने के लिए वह साइकिल पर आ ही रहे थे कि रास्ते में गिर गए। आपने उन्हें अपने पास रखकर सेवा की। जब स्वस्थ हो गए, तब उन्हें घर वापस भेजा। परिवार में गुरमत। आपने सभी को नैतिक, सामाजिक और पारिवारिक कर्तव्यों के प्रति जागृत किया, ताकि सबका पारिवारिक जीवन भी सुखमय हो।
एक दिन एक सेवादार जो आपके पास ही रहता था, आपके पास आया और कहा कि वह घर जाना चाहता है, क्योंकि उनकी माताजी बीमार हैं। तो आपने उसे अपने पास से कुछ पैसे देते हुए कहा कि आप शीघ्र ही अपने गांव जाकर अपनी माँ की सेवा में जुट जाओ। माँ बाप की सेवा तो मनुष्य का परम कर्तव्य है, धर्म है। इसी प्रकार यदि कोई बहन आपके पास आकर अपनी सास के बारे में शिकवा करने की कोशिश करती तो आप उसे समझाते कि बच्ची, तू तो बड़ी भाग्यशाली है कि तुम्हारे सिर पर बुजुर्गों की छत्र छाया है और फिर बुजुर्गों के आशीर्वाद में बहुत शक्ति होती है। आप ये अपनी माँ स्वरूप सास की बहुत सेवा और स्तुति किया करें ताकि खुश होकर उनके हृदय से आपके लिए आशीर्वाद और वरदान निकलें। आप यह सेवा का सुअवसर हाथ से न जाने दें। यदि कोई सास आपके पास आकर अपने बहू के प्रति कुछ कहती तो आप उसे भी समझाते कि आपकी बहू आपकी आने वाली कुल की नींव है। इस नींव को पक्का रखने के लिए अपनी बहू से बेटी जैसा प्रेम प्रीत और सद्भावना का रिश्ता रखें। उसे इतना प्यार दो कि वह आप में अपनी माँ की तस्वीर देखे और अपने हृदय की बात आपको कह सके। इस प्रकार आप हर महापुरुष को अपना गृहस्थ संवारने की शिक्षा देते। जिन घरों में भक्ति भरा वातावरण होता है वहीं स्वर्ग होता है, वहीं इस निरंकार एवं सदगुरु की दिव्य शक्तियाँ सहायक सिद्ध होती हैं। आपकी रचना में अति मिठास और व्यवहार में नम्रता थी। नम्रता इतनी कि क्या महापुरुष, क्या बच्चे, आप सभी के बच्चों के चरणों पर सिर रखकर नमस्कार करके प्रसन्न होते। आपके परोपकारी एवं दयालु स्वभाव से बच्चे भी बहुत प्रभावित होते। बच्चों के साथ ही आपका विशेष लगाव था। महीने में एक बार आप बच्चों का प्रीति भोज जरूर रखते। दूर दूर कॉलोनियों से महापुरुषों के बच्चे उसमें भाग लेते। आप बच्चों से गीत, कविता अथवा विचार सुनते, उन्हें बातों बातों में गुरमत के कई रहस्य समझा देते। इसी प्रकार आपका कवियों से भी स्नेह रहा। दो तीन महीने के अंतराल से आप कवि दरबार आयोजित करते और कवियों का भी यथाशक्ति स्वयं सम्मान करते। इस प्रकार आज जो बाल संगतों एवं कवि सभा का निखरा हुआ रूप सामने आ रहा है, इसका बीज आपने पहाड़गंज की छोटी सी संख्या वाली संगत में ही बो दिया था। सतगुरु बाबा अवतार सिंह जी की छत्र छाया में निरंकारी मिशन भी फलने फूलने लगा था। अब प्रचार कार्य की गति तीव्र होने लगी और प्रबंध की जिम्मेदारियां भी बढ़ने लगीं। मिशन के कार्य व प्रबंध व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए शहंशाह जी ने 24 सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को सात सदस्यों की एक कमेटी बनाई, जिनका नाम संत निरंकारी मंडल रखा गया, जिसके प्रधान संत लाभ सिंह जी बने। इस मंडल में शहंशाह जी ने आपको भी लंगर इंचार्ज की जिम्मेदारी सौंपी। आप जब तक शरीर करके संसार में रहे, इस जिम्मेदारी को निष्ठा व लगन से निभाते रहे। इतना मान सम्मान प्राप्त कर लेने पर भी आप में अहंकार का नामो निशान न था।
आपका हृदय कोमल, निर्मल, स्वच्छ और नम्र रहा। आप नौजवान सेवादारों को भी हर प्रकार से आगे लाकर मिशन की भिन्न भिन्न सेवाओं के लिए तैयार करते रहे। आप चाहते कि सेवादारों, प्रचारकों एवं प्रबंधकों की दूसरी लाइन तैयार हो जाए। उन नौजवानों को जब शहंशाह जी मंडल में कोई ज़िम्मेदारी की सेवा देते, आप बहुत प्रसन्न होते। दूसरों को बढ़ते देखकर आप खुश होते थे। आपके पावन हृदय में सदा गुरु बसा रहता। आपके हृदय की तार गुरु से ऐसे जुड़ी होती कि बिना किसी सांसारिक उपक्रम को इस्तेमाल किए आप अपनी बात सदगुरु तक पहुँचा लेते थे। जब शहंशाह जी ने अपना निवास निरंकारी कॉलोनी में कर लिया तो कई बार शहंशाह जी का ध्यान पहाड़गंज सुबह के सत्संग में जाने का ना होता, परंतु आपकी कशिश उन्हें खींच लेती। उन दिनों निरंकारी कॉलोनी में टेलीफोन की सुविधा उपलब्ध नहीं थी। जब कभी शहंशाह जी को संगत में पहुँचने में कुछ देर हो जाती तो आप संगत में खड़े होकर हाथ जोड़कर सारी संगत के साथ मिलकर शब्द गाने लगते। दर्शन देख जीवा गुर तेरा, पूरन कर्म होवे प्रभ मेरा। आपके हृदय की पुकार शहंशाह जी को भी खींच लाती। अक्सर अपने प्रवचनों में शहंशाह जी फरमाते, आज मेरा ध्यान यहाँ आने का नहीं था, पर आपका ध्यान मुझे खींच लाया है। आप सारी आयु ब्रह्मचारी रहे। आपने संतों के बच्चों को ही अपने बच्चे और संगत को अपना परिवार माना। आप इन बच्चों से प्रेम करते थे और बच्चे भी आपकी बड़ी श्रद्धा, निष्ठा और प्रेम से सेवा करते ना थकते थे। जब आपका स्वास्थ्य बिगड़ गया तो इन नौजवान संतों ने दिन रात ही आपके आसपास रहकर आपकी हर प्रकार से सेवा की। यहाँ तक कि आपका मलमूत्र साफ करना, हजामत करनी, नहलाना, कपड़े आज धोने का कार्य भी खुशी खुशी करते रहे। चौदह दिसंबर 1960 की रात को आपकी तबीयत अचानक बिगड़ गई। सुबह सवेरे ही आपने इस नश्वर शरीर को त्याग दिया। आपके ज्योति ज्योत समाने का समाचार सुनते ही संगतें संत निरंकारी मंडल पहाड़गंज में आनी आरंभ हो गई। आपके पार्थिव शरीर को फूलों से सजी जीप में रखा गया। जुलूस की शक्ल में पहाड़गंज, मोतिया खान, फतेहपुरी, चांदनी चौक, लाल किला, सुभाष मार्ग से होती हुई शव यात्रा निगम बोध घाट पर पहुँची। कोई एक मील लंबा जुलूस आपके जीवन की सेवा, नम्रता और तप त्याग और प्रेम भाव की सुगंधित चारों ओर फैला रहा था। आपका जीवन एक आदर्श गुरसिख का जीवन था। आप प्यार, सत्कार, दया, क्षमा, सहनशीलता, सब्र, शुक्र और नम्रता जैसे दिव्य गुणों के भंडार थे। आपने अपने कर्म से प्रचार किया। गुरमत में रंगा हुआ आपका सात्विक समर्पित जीवन संसार के लिए एक मिसाल था, जो आने वाले युगों तक संसार का मार्गदर्शन करता रहेगा। आप सचमुच एक ऊँचे भगत, परोपकारी संत और एक समर्पित गुरसिख थे। 25 दिसंबर उन्नीस को आपको श्रद्धांजलि देने के लिए निरंकारी कॉलोनी में समारोह आयोजित किया गया। इस समारोह में शहंशाह जी ने अपने वचनों में फरमाया, साध संगत जी, भगत रामचंद्र जी ने अपने सुखों के प्रलोभन में आकर विवाह तो नहीं किया, अपितु दुखों को तिलांजलि देकर सदगुरु की सेवा में जीवन भर तल्लीन रहे। कभी संबंधियों के स्नेह बंधन में बंधकर सेवा में कोताही नहीं की। उन्होंने कंचन को माटी माना, अर्थात अमीर और गरीब सभी प्रकार के भेदों को मिटाकर सभी को समान समझा। जिस प्रकार सूर्य का प्रकाश मिट्टी और सोने पर समान पड़ता है, वह कभी यह नहीं देखता कि मिट्टी व्यर्थ की वस्तु है और सोना लाभदायक, उसकी रोशनी दोनों के लिए समान होती है। इसी प्रकार भगत जी के पास चाहे कोई कर्मी आ जाता अथवा कर्मकांडी, आप दोनों को एक ही दृष्टि से देखते थे। आज एक एक महापुरुष जिस महापुरुष की स्तुति कर रहा है, ऐसी महान आत्मा को ना तो किसी की निंदा की परवाह थी और ना ही किसी की स्तुति की चाहत थी। आपको ना तो अपने और ना किसी संबंधी के प्रति लालच था, बल्कि जो भी माया उनके पास आती उसकी तुरंत नमस्कार कर देते। साध संगत भगत जी ऐसा क्यों करते थे? इसीलिए कि कहीं यह मन लालच का शिकार ना हो जाए। संत निरंकारी पत्रिका जनवरी उन्नीस सौ इकसठ। इस प्रकार भगत रामचंद्र जी ने अपनी भक्ति को इस बुलंदी तक पहुंचाया कि आज भी उनकी भक्ति का प्रमाण अनेकों महापुरुष देते हैं। Dhan nirankar Ji.